नमस्कार, video number 82, exercise number 6.4। इसमें अपने को दो क्वेश्चन करना है, क्वेश्चन नंबर वन और question number eight. Okay, question number one, इसमें प्रश्न आपको किताब से पढ़ना है, क्या दिया हुआ है वो मैं लिख रहा हूँ। त्रिभुज एबीसी और डीईएफ दोनों कैसे हैं, समरूप। ओके, दो त्रिभुज है एबीसी और डीईएफ दोनों समरूप हैं। एबीसी का क्षेत्रफल area of ABC 64 centimetre square, area of DEF 121 centimetre square, EF 15.4 centimetre, BC अपन को फाइंड करना है। अपन ने एक प्रमेय किया था कि दो समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल उनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ओके, और इसको अपन ने सिद्ध भी किया था कि दो समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल उनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ठीक है, तो जैसे त्रिभुज एबीसी और डीईएफ की संगत भुजाएँ कौन सी है, एबी की संगत भुजा डीई, बीसी की ईएफ और एसी उसकी संगत भुजा डीएफ। ओके, तो area of ABC upon area of DEF equal to A B upon D E whole square equal to B C upon E F whole square equal to A C upon D F whole square, mean संगत भुजाओं के अनुपात का वर्ग। अब अपन को ई एफ और बी सी इनके रिलेशन वाला कौन सा है, ये, तो अपन area of A B C upon area of D E F के साथ में क्या लेंगे, ये वाला रेशियो। ओके, क्योंकि अपन को इसमें बी सी फाइंड करना है और ई एफ दिया हुआ है। ठीक है, area of A B C upon area of D E F equal to B C upon E F whole square, ये अपन ने लिखा। अगर क्वेश्चन में थोड़ा बहुत चेंजेस किया हुआ रहता है तो अपन को यहाँ से देखना पड़ेगा कि अपन को कौन सा रिलेशन लेना है, इसके साथ में ये लेना है या इसके साथ में ये लेना है, इसके साथ में ये लेना है, ये कौन सा प्रश्न दिया हुआ है किस तरह से, उस पर डिपेंड रहेगा। यहाँ पे अपन ये ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ई एफ दिया हुआ है और बी सी ज्ञात करना है, तो ई एफ और बी सी में रिलेशन ये है, तो इसके साथ में ये रिलेशन को लेके चलना है। ओके, मान रखा area of A B C sixty four, area of D E F one twenty one equal to B C upon E F whole square. यहाँ से जब अपन स्क्वायर रिमूव करेंगे, हटाएंगे, तो क्या हो जाएगा, सामने वर्गमूल हो जाएगा। ओके, ये अपन करते हुए आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे अगर x square equal to four है तो एक्स की वैल्यू क्या होती है, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो सामने क्या हो जाएगा, वर्गमूल, और इसकी वैल्यू हो जाएगी प्लस माइनस टू। ऐसे ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। ठीक है, यहाँ पे देखो B C upon E F, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो सामने वर्गमूल लग जाएगा। फिर देखो B C upon E F की वैल्यू पुट करेंगे, ई एफ कितना है फिफ्टीन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ पे ई एफ कितना रखा fifteen point four equal to चौंसठ का वर्गमूल आठ और एक सौ इक्कीस का ग्यारह। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो बी सी की वैल्यू क्या मिलेगा, इसका मल्टीप्लाई एट के साथ होगा, fifteen point four into eight divide by eleven, eleven से इसको कट करेंगे तो ये हो जाएगा one point four times into eight, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो B C equal to eleven point two centimetre, ये हो जाएगा अपना आंसर। ओके, तो ये कुछ भी नहीं है, यहाँ से आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, फिर जहाँ से कट हो रहा है उसको कट करना है और उसको फिर मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो खास ध्यान यहाँ पे रखना है कि यहाँ से स्क्वायर अपन रिमूव करेंगे तो सामने क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट। ओके, ये दो का हटाया तो सामने वर्गमूल लगाना है, फिर इसका वर्गमूल की वैल्यू रखना है और उसको सॉल्व करना है। अभी देखो अपना वीडियो नंबर 82 कंटिन्यू रहेगा। Page number two, question number eight. अभी देखो यहाँ पे जो प्रश्न है आठवां, उसके अंदर दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी सी और डी डी बी ई ये दोनों कैसे हैं, समरूप त्रिभुज है। ओके, कैसे हैं, समरूप। समरूप कब होंगे, इसमें दिया हुआ है कि ए बी सी और बी डी ई दोनों कैसे हैं, समबाहु त्रिभुज है। समबाहु मीन्स इसकी तीनों भुजाएं आपस में समान है। किसकी, त्रिभुज ए बी सी की तीनों भुजा आपस में समान है। ओके, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है, मीन्स ये एंगल 60 है, ये भी 60 है, ये भी 60 है। दूसरा दिया हुआ है कि बी डी ई वो भी समबाहु त्रिभुज है, तो इसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होगी और प्रत्येक कोण कैसा होगा, 60 का। और दिया हुआ है कि बिंदु डी बी सी का मध्य बिंदु है। ओके, अब देखो ये डायग्राम को मैं ऐसे बना रहा हूँ। यहाँ पे देखो त्रिभुज ए बी सी ये समबाहु त्रिभुज है, means A B B C और ए सी तीनों भुजा बराबर है। समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है, ये भी 60 का, ये भी 60 का और ये भी 60 का। दूसरा दिया हुआ है त्रिभुज बी डी ई ये भी है समबाहु त्रिभुज, मीन्स इसका प्रत्येक कोण भी कैसा है, 60 का। डी बी सी का मध्य बिंदु है। ओके, अगर बी सी एक्स है तो बी डी हो जाएगी एक्स अपॉन टू, ठीक है, means B D B C की आधी है, तभी तो डी बी सी का मध्य बिंदु होगा। ओके, अब देखो अपन को सॉल्व करते हैं इस प्रश्न को। इसमें अपन को करना क्या है, यहाँ पे ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए हुए हैं और उसमें से चूज करना है कि area of A B C upon area of B D E, इसका राइट आंसर कौन सा है। मीन्स त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल का अनुपात कितना होता है। ओके, अब देखो दिया है त्रिभुज ए बी सी समबाहु त्रिभुज है, त्रिभुज बी डी ई वो भी कैसा है, समबाहु त्रिभुज है, डी बी सी का मध्य बिंदु है। ओके, त्रिभुज देखो समबाहु त्रिभुज कोई भी हो, जितने भी समबाहु त्रिभुज होंगे सभी एक दूसरे के समरूप होंगे। ओके, तो ए बी सी भी समबाहु त्रिभुज है, डी बी ई भी समबाहु त्रिभुज है, तो ये दोनों त्रिभुज कैसे हैं, समरूप। ओके, दूसरा अपन ने माना कि त्रिभुज ए बी सी की भुजा, क्योंकि तीनों भुजा बराबर है, माना प्रत्येक भुजा एक्स है, तो बी सी कितना होगा, एक्स होगा, बी डी ई इसकी भुजा कितनी होगी, क्योंकि डी क्या है, बी सी का मध्य बिंदु, तो बी डी कितनी हो जाएगी एक्स अपॉन टू, तो ये भी एक्स अपॉन टू और ये भी एक्स अपॉन टू, मीन्स ये समबाहु हो गया, तीनों भुजा बराबर। बी सी एक्स माना तो बी डी कितना हुआ एक्स अपॉन टू, तो ये भी एक्स अपॉन टू और ये भी एक्स अपॉन टू। तो इसका अपन ने लिखा कि त्रिभुज बी डी ई की भुजा कितनी है x upon two. Area of A B C upon area of B D E ये अपन को ज्ञात करना है। अभी अपन ने जस्ट समझा था कि दो समरूप त्रिभुज ए बी सी और बी डी ई कैसे हैं, समरूप हैं। दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उनके संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। ओके, बी सी की संगत भुजा बी डी है, ओके, ये बी सी है, इसकी संगत भुजा बी डी, ए सी की डी ई, और नेक्स्ट ये जो भुजा है वो किसकी हो जाएगी, ए बी की। Okay, area of A B C upon area of B D E equal to B C upon B D whole square. B C कितना है एक्स, बी डी कितना है x upon two whole square. इसको सॉल्व करना है। देखो ये वापस वही है अपना कि अगर ऐसा हो A upon B upon C upon D, तो अपन इसको कैसे लिखते हैं, A upon B into D upon C. ठीक है, तो इसके हर में अपन वन कंसीडर कर सकते हैं। ऊपर स्क्वायर है तो इसके ऊपर भी दो घात, इसके ऊपर भी दो घात, टू के ऊपर भी दो घात, टू के ऊपर दो घात कितना हो जाएगा चार, एक्स के बट्टे में क्या माना वन, तो ये हो गया A upon B into D upon C. देखो ए इसके अपॉन में वन, बी हो गया, ये सी और ये डी, इस तरह से A upon B upon C upon D, इस तरह से इसको लिखा A upon B into D upon C. अब डी दो स्क्वायर है, टू का स्क्वायर मीन्स कितना हुआ फोर, एक्स पे दो घात, इस एक्स पे भी दो घात, क्योंकि पूरे ब्रैकेट के ऊपर टू पावर है। X square x square cut हो जाएगा तो क्या रहेगा four upon one, four upon one का मतलब है फोर रेशियो वन। ठीक है, तो area of A B C upon area of B D E, इसका अनुपात कितना मिलेगा चार अनुपात एक। तो अपना करेक्ट आंसर कौन सा होगा सी, फोर, चार अनुपात एक, ये अपना हो जाएगा आंसर। Okay, thank you.